हाई गाईज वेलकम बैक टू टमी कुछ किचिन आज हमने बनाए हैं सबकी फेवरेट ये वेज मोमोस बनाना बहुत जादा असान है और खाने में बहुत जादा मज़ेदार लगते हैं और घर पर बनाए हैं तो थोड़ा सा हेल्दियर वे में बनाए हैं रेसिपी को लास तक देखिएगा ताकि आप भी ऐसे मज़ेदार मोमोस बना पाएं रेसिपी स्टार्ट होने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए आईए बनाने स्टार्ट करते हैं यहां मैंने कडाई रखी हैं और इसमें डाला है एक चमच घी और एक चमच बटर जब वो मैल्ट हो जाए उसके बाद इसमें डाल दीजिए एक चमच जीरा जीरे से बहुत यच्छा फ्लेवर आता है उसके बाद यहां एटकी हैं दो प्याज पारिक कटी हुई प्याज को भून लीजिए प्याज को यहां जादा नहीं भूनना है यानि कि इसको गॉल्डन ब्राउन नहीं करना है क्योंकि मॉमोज में कम पकी हुई सबजे जादा अच्छी लगती हैं अगर आप जादा पकी हुई सबजे लाइक करते हैं तो आप इसको जादा भी भू कर सकते हैं और उसके बाद इसको मिक्स कर लीजिए आप चाहें तो इसमें अपनी मन पसंदा कोई भी वेजटेबल एड़ कर सकते हैं उसके बाद एड़ कर दीजिए एक चमच हल्दी एक चमच मिर्च पाउडर एक चमच सौफ चीनी एक चमच एक चमच नीबु का रस आधी चमच गरम मसाला और नमक स्वाद अनुसार और इसमें एड़ किया है एक कटोरी सोयबीन का चूरा जिसे पांच मिनट के लिए गरम पानी में भिगा दिया था जिससे कि यह सौफ्ट हो जाता है और फूल कर डबल भी हो जाता है उसके बाद हमने इसका एक्स्ट्रा सारा प 5 मिनट के लिए जिससे कि सब्जिया थोड़ी सी पक जाए आप चाहें तो जादा भी पका सकते हैं सब्जियों को और यह देखिए यह पकर बिलकुर रेडी है जब तक यह मिक्षर ठंडा होता है आईए बनाते हैं मॉमोस की मैदा उसके लिए यहां मैने एक कप मैदा ली ह जैसे की रोटी का होता है इसका बहुत सॉफ्ट आटा लगाना है तो आप इस बात का दियान रखेगा और यह देखिए यह आटा हमने लगा लिया है और यह बहुत जादा सॉफ्ट है उसके बाद इसे किसी कपड़े की हेल्प से ढखका रख दीजिए करीबन 10 मिनट के नि देखिए हेल्प से बेल लीजिए यहां आपको इसे बहुत जादा पतला बेल ला है क्योंकि मोमोस की जो परत होती है वो बहुत जादा पतली होती है मोटी बिलकुल भी इच्छी नहीं लगती है और यह देखिए यह हमने बेल लिया है बहुत जादा पतला बेला है आप द यहां आपको कुछ नहीं करना है सारे कॉर्नर्स पकड़ने हैं इसके और एक साथ चिपका दीजिए बहुत आसान तरीका है मॉमोस बनाने का और यह देखिए यह मॉमो बनकर बिल्कुर रेडी है चलिए एक और स्टाइल का बताती हूं मैं आपको मॉमोस इसमें भी आप स्ट चिपकाने के बाद अच्छे से आप इसको ट्विस्ट कर दीजिए एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर को चिपका दीजिए इस तरह से जैसे की वीडियो में दिखाया जा रहा है और यह लीजिए यह भी बिल्कुर बनकर रेडी है बहुत जादा आसान वाले मॉमोस बताए है म आपके कितने मॉमोस बनेंगे आईए अब इनको स्टीम कर लेते हैं उसके लिए मैंने एक भगोना लिया है और उसमें थोड़ा सा पानी बॉयल कर लिया है उसके बाद यहां मैंने एक चलनी ली है और उस पे अच्छे से ऑईल लगा दिया था उसके बाद आप इसमें मॉम स्टीम हो गए थे आप देखिए कैसे ट्रांस्पेरेंट हो गए हैं इसका मतलब यह बनकब बिल्कुर रेडी है निकाल लीजिए इनको और सर्व कर दीजिए रेड चटनी के साथ और म्योनिस के साथ गर्म गरम मॉमोस वह भी घर के बने हुए मॉमोस की चटनी की रेसिपी मै कर दीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबाई